दोस्तों, आज से करीब 600 वर्ष पूर्व उड़ीसा की पावन भूमि पर अच्युतानंद दास महाराज हुए। वे भगवान जगन्नाथ के अनन्य भक्त थे। प्रभु के आशीर्वाद से उनके पास भविष्य देखने की अद्भुत शक्ति थी, जिसके दम पर उन्होंने कई ग्रंथों की रचना की। उन्हीं में से एक ग्रंथ है भविष्य मालिका, जिसमें कलयुग के अंत, विनाश और सतयुग के आरंभ की बात कही गई है। साथ ही साथ इस मालिका में उड़ीसा के पुरी में स्थित भगवान जगन्नाथ धाम से जुड़ी भी कई भविष्यवाणियां हैं। इसमें बताया गया है कि जिस दिन यह भविष्यवाणियां सत्य घटित होगी, उसी दिन से कलयुग का अंत व सतयुग का आरंभ हो जाएगा, लेकिन इससे पहले दुनिया विनाश देखेगी। और दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में जो कुछ घटित हो रहा है उसे देखकर लगता है कि अब विनाश शुरू हो चुका है। वैसे इसी क्रम में आज हम आपको जगन्नाथ धाम से जुड़ी 10 ऐसी भविष्यवाणियां बताने जा रहे हैं जो अब तक घटित हो चुकी है। हालांकि ये जानकारी जनश्रुतियों पर आधारित है, अतः इस पर विश्वास करना न करना आप पर निर्भर करता है। लेकिन शुरू करने से पहले यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो जल्दी से कीजिए, ताकि आगे भी आपको महान सनातन धर्म से जुड़ी ऐसी ज्ञानवर्धक व रोचक जानकारियां प्राप्त होती रहे। नमस्कार और एक बार फिर स्वागत है आप सभी का आपके अपने video kalash यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, भविष्य मालिका के माध्यम से गुरु अच्युतानंद दास ने बताया था कि एक समय ऐसा आएगा जब भगवान का अपमान होगा, मंदिर की परंपराओं में अव्यवस्थाएं होंगी और ये सब कुछ सदियों में पहली बार सन 2015 में देखने को मिला। दरअसल मंदिर में स्थापित भगवान की मूर्तियां लकड़ी से बनी है, जिन्हें प्रत्येक 12 वर्षों में बदला जाता है। इस रस्म को नवकलेवर कहते हैं। यह अत्यंत ही गुप्त व रहस्यमय अनुष्ठान है। कहा जाता है कि इन तीनों मूर्तियों में से एक भगवान श्री जगन्नाथ महाराज की मूर्ति में साक्षात ब्रह्म विराजमान है। जी हाँ, आपने ठीक सुना, ब्रह्म। ये वही ब्रह्म है जिन्हें वेदों में निराकार निर्गुण परमात्मा कहा गया है। इन्हीं से ये संपूर्ण सृष्टि, ब्रह्मांड व तीनों देवों की उत्पत्ति हुई है। दोस्तों, यदि सरल शब्दों में कहें, इनकी परिभाषा नहीं दी जा सकती। यदि वैज्ञानिक भाषा में समझने का प्रयास करें तो आप इसे परमाणु शक्ति युक्त एक प्रकार का उपकरण मान सकते हैं, जो किसी भी प्रकार के प्रकाश के संपर्क में आते ही स्वतः संचालित हो उठता है। इसमें कंपन होने लगता है। अतः नवकलेवर अनुष्ठान को आज भी प्राचीन तौर तरीकों से किया जाता है। इस अनुष्ठान के दौरान मंदिर के पुजारी अपनी आंखों व हाथों पर पट्टियां बांधते हैं। पूरे मंदिर प्रांगण में लाइट बंद कर दी जाती है। कहते हैं जो पुजारी यह काम करता है कुछ ही दिनों में उसकी मृत्यु हो जाती है। यह अनुष्ठान रात में शुरू किया जाता है वह दिन होने से पहले ही पूरा कर दिया जाता है। किंतु वर्ष 2015 में किसी बात को लेकर पुजारियों के बीच विवाद हो गया। फलस्वरूप ये प्रक्रिया लगभग 12 घंटे देर से दोपहर तक पूरी हुई और इस तरह गुरु अच्युतानंद दास की भविष्यवाणी सत्य साबित हुई। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, उड़ीसा स्थित भगवान श्री जगन्नाथ प्रभु का पत्थरों से निर्मित ये मंदिर कई एकड़ में फैला है। इस मंदिर के संबंध में गुरु महाराज ने भविष्य मालिका में लिखा था कि जिस दिन इस मंदिर से पत्थर गिरना शुरू हो जाए तो समझ लेना कि अब कलयुग अपने अंतिम चरण में पहुंच चुका है। और दोस्तों, आप यकीन नहीं करेंगे, सन 1842 से लेकर अब तक करीब 15 बार पत्थर गिरने की घटना हो चुकी है।
अतः गुरुजी की यह भविष्यवाणी भी हूबहू सत्य साबित हुई। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, आपने हिंदू पुराणों में वर्णित कल्प वृक्ष के बारे में तो सुना ही होगा। दरअसल ये एक ऐसा वृक्ष होता है जिसकी छाया में बैठकर आप जो भी मनोकामना करते हैं, आपकी वो मनोकामना शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण हो जाती है। कहते हैं यही कल्प वृक्ष अर्थात बरगद का वृक्ष अनेक कल्पों से यानी कि युगों से पुरी के जगन्नाथ धाम में खड़ा है। अतः इसके संबंध में गुरु अच्युतानंद दास महाराज ने भविष्यवाणी की थी कि जिस दिन इस पवित्र वृक्ष की शाखाएं टूट जाए तो समझ लेना कि उस दिन दुनिया में लोगों के मरने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। अतः दोस्तों, मई 2019 को समुद्र में एक चक्रवाती तूफान आया। इस तूफान ने भारी तबाही मचाते हुए कल्प वृक्ष को क्षतिग्रस्त कर दिया और इस भविष्यवाणी के सत्य होते ही जिसका डर था वही हुआ। पूरी दुनिया में भयंकर महामारी ने दस्तक दी और कई लोग अकाल मृत्यु की भेंट चढ़ गए। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, मंदिर के शिखर पर पवित्र ध्वजा लगी है, लेकिन यह ध्वजा साधारण नहीं अपितु अत्यंत ही पवित्र और चमत्कारी है। कहते हैं यह सदा ही हवा के विपरीत दिशा में लहराता है। यदि हवा पूरब से पश्चिम की ओर बहती है तो यह पश्चिम से पूरब की ओर लहराती है, जबकि हवा जब पश्चिम से पूरब की ओर बहती है तो यह पूरब से पश्चिम की ओर लहराने लगती है। यह चमत्कार देख विज्ञान भी हैरान है। अतः गुरु अच्युतानंद दास महाराज ने भविष्यवाणी की थी कि जिस दिन यह ध्वजा मंदिर से नीचे गिर जाए तो उस दिन समझ लेना क्या विनाश काल शुरू हो चुका है। और दोस्तों, ऐसा अपशकुन एक नहीं अपितु दो बार घटित हो चुका है, सन 2019 में व दूसरी बार सन 2020 में। और दोस्तों, इन घटनाओं के बाद तुरंत ही देश में लॉकडाउन लग गया था। उसके बाद क्या हुआ ये आपको बताने की जरूरत नहीं। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, इस मंदिर में जगन्नाथ प्रभु भगवान बलभद्र व माता सुभद्रा के साथ विराजमान है। इनके दर्शन मात्र से ही मनुष्य मोक्ष का अधिकारी हो जाता है। अतः दास महाराज ने प्रभु के वस्त्रों को लेकर ये भविष्यवाणी की थी कि जिस दिन प्रभु के वस्त्रों में आग लग जाए तो समझ लेना कि अब पापियों का संहार निश्चित है। और आप विश्वास नहीं करेंगे, किंतु एक दिन मंदिर में ऐसा भी हुआ। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, उपरोक्त भविष्यवाणियों की ही तरह मंदिर के शिखर पर लगी ध्वजा के जलने की भविष्यवाणी भी थी और यह भविष्यवाणी भी 19 मार्च 2020 को पाप नाशका एकादशी के दिन घटित हो गई। उसके बाद तो महामारी ने ऐसी तेजी पकड़ी कि अनगिनत लोगों ने अपने प्राण गंवा दिए। शमशान घाट में शवों को जलाने तक की जगह नहीं मिली। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, आप ये जो मंदिर के शिखर पर लगा नील चक्र देख रहे हैं ये अद्भुत है। अष्ट धातु से निर्मित इस चक्र की विशेषता ये है कि आप इसे जिस भी दिशा से देखेंगे ये आपको सीधा ही दिखाई देगा। इस चक्र के संबंध में गुरुदेव ने भविष्यवाणी की थी कि कली काल में ये चक्र टेढ़ा हो जाएगा और 2019 में आए चक्रवाती तूफान में ऐसा ही हुआ। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, गुरुदेव ने भविष्य मालिका में लिखा था कि एक समय ऐसा आएगा जब मंदिर में रक्त के छींटे दिखाई देंगे। और दोस्तों, आपको बता दें कि बीते कुछ वर्षों में मंदिर परिसर में लगातार ही रक्त के छींटे दिखाई दे रहे हैं। उड़ीसा के भक्तगण इसे तबाही का संकेत मान रहे हैं। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, इस मंदिर की गुम्बद को ध्यान से देखिए। आम सा दिखने वाला ये गुम्बद बेहद ही खास है।
इस गुम्बद की दो बड़ी विशेषताएं हैं। पहला तो ये कि दिन के किसी भी समय इसकी परछाई आपको जमीन पर नहीं दिखाई देगी और दूसरा ये कि इस पर ना तो कोई पक्षी आकर बैठता है और ना ही कभी इसके ऊपर से कोई विमान गुजरता है। किंतु अच्युतानंद दास महाराज की भविष्यवाणी के अनुसार जुलाई 2020 व दिसंबर 2021 में इस गुम्बद के ऊपर कई गिद्ध आकर बैठ चुके हैं और यहाँ पर पक्षियों को उड़ते हुए भी देखा गया है। अब बात करते हैं अगली भविष्यवाणी की। दोस्तों, अन्य कई रहस्यों की तरह यहाँ की रसोई भी किसी चमत्कार से कम नहीं है। यहाँ आज भी पारंपरिक ढंग से भगवान का भोग तैयार किया जाता है। इस भोग को बनाने के लिए एक के ऊपर एक 7 बर्तनों को रखा जाता है, जिसमें सबसे नीचे वाले बर्तन में रखा भोजन सबसे पहले पकता है, जबकि अग्नि के सबसे निकट वाले पात्र का भोजन सबसे अंत में तैयार होता है। साथ ही यहाँ पर चाहे 10,000 भक्त भोजन करे चाहे 10 लाख, लेकिन प्रसाद कभी कम नहीं पड़ता। अतः दोस्तों, इस रसोई के संबंध में भी दास महाराज ने भविष्यवाणी की थी। अंततः कुछ माह पूर्व यहाँ पर यह अपशकुन भी घटित हो गया। एक दिन किसी ने इस रसोई के चूल्हों को तोड़ दिया। परिणाम स्वरूप दुनिया के समक्ष खाद्य संकट उत्पन्न हो गया है। श्रीलंका और पाकिस्तान जैसे कई देश भुखमरी का शिकार हो चुके हैं। भगवान ना करे, किंतु जानकारों के अनुसार अगले साल भारत को भी ऐसी ही परेशानी से जूझना पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये थी अच्युतानंद दास महाराज की मंदिर से जुड़ी 10 भविष्यवाणियां जो अब तक हूबहू सही सिद्ध हो चुकी है। अब इन बातों में कितनी सच्चाई है ये बता पाना किसी के बस की बात नहीं। इसी के साथ हमारी ये जानकारी भी यहीं समाप्त हुई। आशा करते हैं आपको हमारा प्रस्तुतिकरण व प्रयास जरूर अच्छा लगा होगा। आपने हमें इतने प्रेम से सुना, इस सब के लिए आपका बहुत बहुत आभार। हम जल्द ही मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।